C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-11, Parimap aur Kshetraphal, पृष्ठ 241, 11.7। Upyog. आपने ध्यान दिया होगा कि बहुधा पार्कों या बगीचों में उनके चारों ओर या बीच में चौपड़ की तरह कुछ स्थान पथ के रूप में छोड़ दिया जाता है। एक फ्रेम किए हुए चित्र या पेंटिंग के चारों ओर कुछ स्थान छोड़ दिया जाता है। हमें ऐसे पथों या बॉर्डरों के क्षेत्रफलों को ज्ञात करने की आवश्यकता होती है जब हम उनके बनाने का व्यय ज्ञात करना चाहते हैं। उदाहरण 20। एक आयताकार पार्क 45 मीटर लंबा और 30 मीटर चौड़ा है। पार्क के बाहर चारों ओर एक 2.5 मीटर चौड़ा एक पथ बनाया गया है। पथ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ एक पार्क ABCD दिया गया है जिसमें AB बराबर 45 मीटर और AD बराबर 30 मीटर है। पार्क के बाहर एक पथ है जो 2.5 मीटर चौड़ा है। हल। माना ABCD आयताकार पार्क को और छायांकित क्षेत्र 2.5 मीटर चौड़े पथ को दर्शाता है। पथ के क्षेत्रफल को ज्ञात करने के लिए हमें Aayat PQRS का क्षेत्रफल घटा Aayat ABCD का क्षेत्रफल ज्ञात करने की आवश्यकता है। हमें प्राप्त है PQ बराबर 45 जमा 2.5 जमा 2.5 मीटर बराबर 50 मीटर। PS बराबर 30 जमा 2.5 जमा 2.5 मीटर बराबर 35 मीटर। Aayat ABCD का क्षेत्रफल बराबर L गुणा B बराबर 45 गुणा 30 वर्ग मीटर बराबर 1350 वर्ग मीटर। Aayat PQRS का क्षेत्रफल बराबर L गुणा B बराबर 50 गुणा 35 वर्ग मीटर बराबर 1750 वर्ग मीटर।
पृष्ठ 242। पथ का Kshetraphal बराबर Aayat PQRS का Kshetraphal घटा Aayat ABCD का Kshetraphal बराबर 1750 घटा 1350 वर्ग मीटर बराबर 400 वर्ग मीटर। उदाहरण 21। 100 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार पार्क की परिसीमा के साथ लगा हुआ भीतर की ओर एक 5 मीटर चौड़ा पथ बना हुआ है। इस पथ का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। 250 रुपये प्रति 10 वर्ग मीटर की दर से इसे सीमेंट कराने का भी व्यय ज्ञात कीजिए। यहाँ एक वर्गाकार पार्क ABCD है जिसमें AB बराबर 100 मीटर है। हल। माना ABCD 100 metre भुजा वाला वर्गाकार पार्क है। छायांकित भाग 5 मीटर चौड़े पथ को दर्शाता है। PQ बराबर 100 घटा कोष्ठकों में 5 जमा 5 बराबर 90 मीटर। वर्ग ABCD का Kshetraphal बराबर भुजा का वर्ग बराबर 100 का वर्ग वर्ग मीटर बराबर 10,000 वर्ग मीटर। वर्ग PQRS का Kshetraphal बराबर भुजा का वर्ग बराबर 90 वर्ग वर्ग मीटर बराबर 8100 वर्ग मीटर। अतः पथ का Kshetraphal बराबर 10,000 घटा 8100 वर्ग मीटर बराबर 1900 वर्ग मीटर। 10 वर्ग मीटर पर सीमेंट कराने का व्यय बराबर 250 रुपये। इसलिए एक वर्ग मीटर पर सीमेंट कराने का व्यय बराबर 250 भाग 10 रुपये। अतः 1900 वर्ग मीटर पर सीमेंट कराने का व्यय बराबर 250 भाग 10 गुणा 1900 बराबर 47,500 रुपये। उदाहरण 22।
सत्तर मीटर लंबाई और 45 मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार पार्क के मध्य से होकर पाँच मीटर चौड़ाई के दो पथ एक दूसरे पर लंब ऐसे बने हुए हैं जो भुजाओं के समांतर हैं। पथों का Kshetraphal ज्ञात कीजिए तथा 105 रुपये प्रति Varg मीटर की दर से पथों को बनाने का भी व्यय ज्ञात कीजिए। यहाँ एक आयताकार पार्क ABCD है जिसमें AD बराबर 45 मीटर और DC बराबर 70 मीटर है। पार्क के अंदर दो पथ हैं EFGH और PQRS। हल। पथों का Kshetraphal छायांकित भाग का Kshetraphal ही है, अर्थात Aayat PQRS का Kshetraphal और Aayat EFGH का Kshetraphal. परंतु ऐसा करते समय Varg KLMN के Kshetraphal को दो बार लिया जाता है, जिसे घटाना होगा। अब PQ बराबर पाँच मीटर और PS बराबर 45 मीटर, EH बराबर पाँच मीटर और EF बराबर 70 मीटर, KL बराबर पाँच मीटर और KN बराबर पाँच मीटर। पथों का Kshetraphal बराबर Aayat PQRS का Kshetraphal जमा Aayat EFGH का Kshetraphal घटा Varg KLMN का Kshetraphal बराबर PS गुणा PQ जमा EF गुणा EH घटा KL गुणा KN बराबर पैंतालीस गुणा पाँच जमा सत्तर गुणा पाँच घटा पाँच गुणा पाँच Varg मीटर बराबर दो सौ पच्चीस जमा तीन सौ पचास घटा पच्चीस Varg मीटर बराबर पाँच सौ पचास Varg मीटर। पथों को बनाने का व्यय बराबर एक सौ पाँच गुणा पाँच सौ पचास बराबर पाँच हजार सात सौ पिछहत्तर रुपये।
पृष्ठ 243 प्रश्नावली 11.4 एक। एक बगीचा 90 मीटर लंबा और 75 मीटर चौड़ा है। इसके बाहर चारों ओर एक 5 मीटर चौड़ा पथ बनाना है। पथ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बगीचे का क्षेत्रफल हेक्टेयर में भी ज्ञात कीजिए। दो। 125 मीटर लंबाई और 65 मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार पार्क के चारों ओर बाहर एक तीन मीटर चौड़ा एक पथ बना हुआ है। पथ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तीन। आठ सेंटीमीटर लंबे और पाँच सेंटीमीटर चौड़े एक गत्ते पर एक चित्र की पेंटिंग इस प्रकार बनाई गई है कि इसकी प्रत्येक भुजाओं के अनुदिश एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर चौड़ा हाशिया यानी मार्जिन छोड़ा गया है। हाशिए का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चार। पाँच दशमलव पाँच मीटर लंबे और चार मीटर चौड़े कमरे के चारों ओर बाहर दो दशमलव दो पाँच मीटर चौड़ा एक बरामदा बनाया गया है। ज्ञात कीजिए एक, बरामदे का क्षेत्रफल। दो दो सौ रुपये प्रति Varg मीटर की दर से बरामदे के फर्श पर सीमेंट कराने का व्यय। पाँच, तीस मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार बगीचे की परिसीमा से लगा भीतर की ओर एक मीटर चौड़ा पथ बना हुआ है। ज्ञात कीजिए, एक, पथ का क्षेत्रफल। दो, चालीस रुपये प्रति Varg मीटर की दर से बगीचे के शेष भाग पर घास लगवाने का व्यय। छह, सात सौ मीटर लंबे और तीन सौ मीटर चौड़े एक आयताकार पार्क के मध्य से होकर जाते दस मीटर चौड़े दो पथ बने हुए हैं, जो एक दूसरे पर परस्पर लंब और चौपड़ के आकार के हैं। इनमें से प्रत्येक पथ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए तथा पार्क की भुजाओं को छोड़कर पार्क के शेष भाग का भी क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। उत्तर को हेक्टेयर में दीजिए। सात, नब्बे मीटर लंबाई और साठ मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार मैदान में दो पथ बनाए गए हैं, जो भुजाओं के समांतर हैं, एक दूसरे को लंबवत काटते हैं और मैदान के मध्य से होकर निकलते हैं। यदि प्रत्येक पथ की चौड़ाई तीन मीटर हो तो ज्ञात कीजिए, एक, पथों द्वारा आच्छादित क्षेत्रफल, दो, एक सौ दस रुपये प्रति Varg मीटर की दर से पथ बनाने का व्यय। आठ। प्रज्ञा चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्ताकार पाइप के चारों ओर एक रस्सी लपेटती है, जैसा दिखाया गया है, और रस्सी की आवश्यक लंबाई को काट लेती है। इसके बाद वह उसे चार सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्गाकार बॉक्स के चारों ओर लपेटती है। दिखाया गया है, क्या उसके पास कुछ और रस्सी बचेगी? पाई बराबर तीन दशमलव एक चार। नौ। संलग्न आकृति एक आयताकार पार्क के मध्य में एक वृत्ताकार फूलों की क्यारी को दर्शाती है। ज्ञात कीजिए, एक, पूरे पार्क का Kshetraphal, दो, फूलों की क्यारी का Kshetraphal, तीन, फूलों की क्यारी को छोड़कर पार्क के शेष भाग का Kshetraphal, चार, क्यारी की परिधि। यहाँ एक Aayat दिया गया है जिसका माप पाँच मीटर और दस मीटर है। Aayat के अंदर एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या दो मीटर है। पृष्ठ दो सौ चवालीस। दस। दी गई आकृति में छायांकित भाग का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ एक Aayat ABCD दिया गया है जिसमें FECD भाग छायांकित है। AE बराबर दस सेंटीमीटर, EB बराबर आठ सेंटीमीटर, BC बराबर दस सेंटीमीटर, DC बराबर अठारह सेंटीमीटर, DF बराबर चार सेंटीमीटर और AF बराबर छह सेंटीमीटर। यहाँ एक Varg PQRS दिया गया है जिसमें TQU भाग छायांकित है। ST बराबर दस सेंटीमीटर, SU बराबर दस सेंटीमीटर, UR बराबर दस सेंटीमीटर और QR बराबर बीस सेंटीमीटर है। ग्यारह। चतुर्भुज ABCD का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ AC बराबर बाईस सेंटीमीटर, BM बराबर तीन सेंटीमीटर, DN बराबर तीन सेंटीमीटर और BM AC के लंब है, DN AC के लंब है। यहाँ एक चतुर्भुज ABCD दिया गया है जिसमें BM और DN दो लंब हैं जिसमें प्रत्येक का माप तीन सेंटीमीटर है और AC बराबर बाईस सेंटीमीटर है।
हमने क्या चर्चा की? एक, Parimap एक बंद आकृति के चारों ओर की दूरी है, जबकि Kshetraphal एक बंद आकृति द्वारा घेरे गए तल के भाग या क्षेत्र को दर्शाता है। दो, हम पिछली कक्षा में जान चुके हैं कि एक Varg और Aayat का Parimap तथा Kshetraphal कैसे निकालते हैं। जैसे ए, एक Varg का Parimap बराबर चार गुणा भुजा। बी, एक Aayat का Parimap बराबर दो गुणा कोष्ठकों में लंबाई जमा चौड़ाई। सी, एक Varg का Kshetraphal बराबर भुजा गुणा भुजा। डी, एक Aayat का Kshetraphal बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई। तीन, एक Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर aadhar गुणा Unchai. चार, एक Tribhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा इससे प्राप्त Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा aadhar गुणा Unchai. पाँच, एक वृत्ताकार क्षेत्र के चारों ओर की दूरी इसकी परिधि कहलाती है। एक Vrut ki Paridhi बराबर पाई डी, जहां डी वृत्त का व्यास और पाई बराबर बाईस बटा सात या तीन दशमलव एक चार लगभग है। छह, एक वृत्त का Kshetraphal बराबर पाई आर Varg, जहां आर वृत्त की त्रिज्या है। सात, जैसा कि आप जानते हैं कि जिस प्रकार लंबाइयों की Ekaiyon ka roopantar करते हैं, उसी प्रकार क्षेत्रफलों की इकाइयों को भी रूपांतरित किया जा सकता है। एक Varg सेंटीमीटर बराबर सौ Varg मिलीमीटर, एक Varg मीटर बराबर दस हजार Varg सेंटीमीटर, एक हेक्टेयर बराबर दस हजार Varg मीटर।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।